हेलो दोस्तों, Upsc hindi के ऑनलाइन स्टडी प्लेटफॉर्म में आपका स्वागत है। Upsc hindi द्वारा UP PCS प्री 2023 के लिए चलाई गई इस टेस्ट सीरीज़ के पार्ट नाइन को हम डिस्कस कर रहे हैं और इसके अंतर्गत जो है कि दो क्लासेस पहले हो चुकी हैं और इसमें जो है कि हम सामान्य विज्ञान और पर्यावरण और पारिस्थितिकी के प्रश्नों को कवर कर रहे हैं। आज की क्लास को शुरू करते हैं और आज का अगला प्रश्न इसमें देखते हैं। इसमें आज का अगला प्रश्न है, प्रश्न को देखेंगे कि अपशिष्ट प्रबंधन की इस विधि में शहरों के आसपास के खाली स्थान में अपशिष्ट को एकत्र किया जाता है। इस दौरान यह ध्यान रखा जाता है कि जिस क्षेत्र में अपशिष्ट एकत्रित किया जा रहा है उसे मिट्टी से ढका जाए ताकि संदूषण यानी कॉन्टेमिनेशन से बचाव किया जा सके। तो यहाँ जो है कि कुछ अपशिष्ट प्रबंधन की विधियाँ लिखी हुई हैं और इसमें ये बताना है कि ये जो है कि किस प्रकार की विधि है। तो देख लेंगे इसमें जो ऑप्शन दिया हुआ है, ऑप्शन इसमें ए है लैंडफिल, बी है भस्मीकरण, सी है ताप विघटन और डी है प्लाज्मा गैसिफिकेशन। तो इसमें हम देख लेंगे तो ये ये जो यहाँ जो दिया हुआ है ये किस प्रकार की विधि का वर्णन यहाँ किया गया है। तो ऑप्शन इसमें जो सही हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए इसका सही उत्तर हो जाएगा, यानी कि लैंडफिल। देखेंगे लैंडफिल, तो लैंडफिल के तहत जो है शहरों के आसपास के खाली स्थान में जो भी अपशिष्ट होते हैं उनको एक, एकत्रित किया जाता है और उसे जो है कि मिट्टी से ढक दिया जाता है ताकि संदूषण से बचाव किया जा सके। और इसका ही प्रयोग ज़्यादा किया जाता है क्योंकि ये विधि जो है अधिक वहनीय है, तुलनात्मक रूप से जो है अधिक वहनीय है, तो इस कारण इसका प्रयोग जो है कि अधिक किया जाता है। बाकी ऑप्शन को भी हम इसमें देख लेंगे। बाकी ऑप्शन में इसमें हम भस्मीकरण को देखेंगे तो भस्मीकरण या फिर डंसिनरेशन इसको कहते हैं। इसमें जो है कि जो भी अपशिष्ट पदार्थ होते हैं उनको जो है कि उच्च तापमान पर, अधिक तापमान पर उनको तब तक जलाया जाता है जब तक वो राख में ना बदल जाए। तो ये भस्मीकरण हो गया। तीसरा, तीसरी विधि को देखेंगे जिसको ताप विघटन कहते हैं या फिर इसको जो है कि पायरोलिसी भी कहते हैं। इसमें जो है कि जो भी ठोस अपशिष्ट हैं उनको जो है कि ऑक्सीजन की अनुपस्थिति में रासायनिक रूप से उनको अपघटित किया जाता है। तो ये जो है कि ताप विघटन है। प्लाज्मा गैसिफिकेशन, प्लाज्मा गैसिफिकेशन को देखें तो इसमें जो है कि विद्युत का उपयोग करके जो है कि जो भी कचरे रहते हैं उनको जो है कि सिन गैस में परिवर्तन उसका कर दिया जाता है। तो ये जो है कि कुछ अपशिष्ट प्रबंधन की कुछ विधियां हैं और इसका जो सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए इसका सही उत्तर हो जाएगा।
अगला है, अगला प्रश्न हम देखेंगे कि पारिस्थितिकी पिरामिड की अवधारणा का प्रतिपादन सर्वप्रथम किसके द्वारा प्रस्तुत किया गया था? और इसमें हम ऑप्शन देखेंगे। ऑप्शन ए है चार्ल्स एल्टन, बी है चार्ल्स बटलन और सी है चार्ल्स रॉबिन्स और डी है चार्ल्स बर्नार्ड। तो पारिस्थितिकी पिरामिड की जो अवधारणा का प्रतिपादन सर्वप्रथम किसने किया था, इसका जो सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, इसका सही उत्तर हो जाएगा यानी कि चार्ल्स एल्टन। देखेंगे वर्ष 1927 में सर्वप्रथम जो है चार्ल्स एल्टन द्वारा पारिस्थितिकी पिरामिड की अवधारणा प्रस्तुत की गई थी। और पारिस्थितिकी पिरामिड जो होते हैं वो मुख्य रूप से तीन प्रकार के होते हैं। पहला इसमें हम देख सकते हैं संचित ऊर्जा के पिरामिड, संचित ऊर्जा का पिरामिड। दूसरा हम देख सकते हैं जैव संख्या का पिरामिड, जैव संख्या का पिरामिड, और तीसरा जो है वो हो जाएगा जैव भार का पिरामिड। तो ये तीन प्रकार के जो है कि मुख्यतः हम पारिस्थितिकी पिरामिड को देख सकते हैं। और इसकी अवधारणा का जो प्रतिपादन किया गया था ये 1927 में चार्ल्स एल्टन के द्वारा किया गया था। अगला हम इसमें प्रश्न देख लेंगे। अगला प्रश्न है इसमें कि विश्व का सबसे बड़ा कार्बन कार्बन कैप्चर प्लांट किस देश में स्थापित किया गया है? और इसमें हम ऑप्शन को देखें तो ऑप्शन ए है नॉर्वे, बी है आइसलैंड, सी है स्वीडन और डी है फिनलैंड। और इसमें जो सही ऑप्शन हो जाएगा सबसे बड़ा विश्व का कार्बन कैप्चर प्लांट किस देश में है, तो ऑप्शन नंबर सी इसका सही उत्तर हो जाएगा, यानी आइसलैंड इसका सही उत्तर हो जाएगा। आइसलैंड की एक कंपनी ने जो है विश्व का सबसे बड़ा कैप्चर कैप्चर कार्बन कैप्चर प्लांट जो है स्थापित किया है, जो कि हम देखें डायरेक्ट रूप से तो डायरेक्ट तौर पे, प्रत्यक्ष तौर पे ये जो है ये जो है कि वायु से कार्बन डाइऑक्साइड को अवशोषित करेगा और उसे जो है कि भूमिगत रूप से उसको इकट्ठा कर देगा, उसको संग्रहित कर देगा। तो इस प्रकार जो ये कार्बन कैप्चर प्लांट जो है स्थापित किया गया है वो आइसलैंड के द्वारा किया गया है। देखेंगे यह प्लांट जो है प्रतिवर्ष चार हजार, ये प्लांट जो है प्रतिवर्ष जो है कि 4000 टन कार्बन डाइऑक्साइड को अवशोषित कर सकता है, जो कि लगभग 870 कारों से होने वाले वार्षिक उत्सर्जन के बराबर होगा। तो इस प्रकार ये देख सकते हैं। अगला हम प्रश्न देखेंगे। इसमें अगला जो प्रश्न है कि यूरोप का अमेजन किसे कहा जाता है, और इसमें ऑप्शन देखेंगे तो ऑप्शन इसमें ए है आल्पस, बी है ब्लैक फॉरेस्ट, सी है सीन नदी घाटी और डी है मुराद्रवा डेन्यूब बायोस्फीयर रिजर्व। तो यूरोप का अमेजन इसमें पूछ रहा है ये किसे कहा जाता है, तो इसमें हम ऑप्शन देख लेंगे। ऑप्शन नंबर डी इसका सही उत्तर हो जाएगा, यानी कि मुराद्रवा डेन्यूब बायोस्फीयर रिजर्व को जो है यूरोप का अमेजन कहा जाता है।
आ, इसको हम देख लेते हैं मुराद्रवा डैन्यूब बायोस्फीयर रिजर्व को, तो इसको जो है कि यूरोप का अमेजन कहते हैं तथा यह जो है यूरोप का सबसे बड़ा नदी संरक्षित क्षेत्र है। तो यूरोप का सबसे बड़ा ये जो है नदी संरक्षित क्षेत्र है और ये बायोस्फीयर रिजर्व जो है मुरा, द्रवा और डैन्यूब नदियों के 700 किलोमीटर के क्षेत्र में फैला हुआ है। तो ये तीनों नदियां हैं, इनके ये 700 किलोमीटर के क्षेत्र में ये पूरा क्षेत्र फैला हुआ है। और इससे संबंधित हम देशों को देख लेते हैं जहां जहां ये क्षेत्र फैला हुआ है। इसमें जो है कि ऑस्ट्रिया, स्लोवेनिया, क्रोएशिया, हंगरी, इसी के साथ साथ सर्बिया, सर्बिया इन क्षेत्रों में जो है ये फैला हुआ है। तो इसे जो है कि यूरोप का अमेजन कहा जाता है। तो ऑप्शन डी इसका सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट हम देखेंगे अगला जो प्रश्न है, अगला प्रश्न है कि डार्डेनेल्स व बॉस्पोरस जो जलसंधियां हैं वो एशिया को किस महाद्वीप से अलग करती हैं? तो हम इन जलसंधियों को देख लें तो ऑप्शन देखेंगे। ऑप्शन ए है यूरोप, बी है उत्तरी अमेरिका, सी है अफ्रीका और डी है ऑस्ट्रेलिया। और इनको देखें तो ये जो जलसंधियां हैं वो एशिया को किस महाद्वीप से अलग करती हैं, तो इसका जो ऑप्शन सही हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए इसका सही उत्तर हो जाएगा, यानी कि यूरोप। अगर हम इनको देखें, अगर हम एशिया के यूरोप को अलग करने वाली जल संधियों को देखें तो ये जो है कि डार्डेनल्स और बास, बास्पोरस हो जाएंगी, जबकि अन्य जो चीजें जो है कि इन दोनों को अलग करती हैं देख लेंगे। इसमें जो है कि भूमध्य सागर, काला सागर, कैस्पियन सागर, उसी प्रकार यूला, यूराल पर्वत को देख सकते हैं, यूराल पर्वत, ये भी चीजें जो हैं कि एशिया को यूरोप से अलग करती हैं। तो इस प्रकार भूमध्य सागर, काला सागर, कैस्पियन सागर, यूराल पर्वत और डार्डेनल्स और बास्पोरस जो जल संधियां हैं वो वो जो है कि एशिया और यूरोप को अलग करती हैं। यहाँ हम देख लेंगे ये दोनों जल संधियां कहाँ हैं, तो ये दोनों जो जल संधियां हैं वो टर्की में है। ये दोनों जो जल संधियां हैं वो टर्की में हैं। अब हम देख लेते हैं जल संधि क्या है। तो जल संधि जो है ऐसा एक संकरा या फिर ऐसा पतला मार्ग है जो दो पानी के समूहों को जोड़ता है। तो इस प्रकार इसमें ऑप्शन ए सही हो जाएगा। नेक्स्ट हम देखेंगे अगला जो प्रश्न है कि भारत का प्रथम रात्रि वन्य जीव पार्क यानी नाइट सफारी पार्क उत्तर प्रदेश में कहाँ स्थित है? और इसमें हम ऑप्शन को देखेंगे तो ऑप्शन ए है प्रयागराज, बी है बलिया, सी है ग्रेटर नोएडा और डी है हापुड़। और इसमें हम देख लेंगे ऑप्शन जो इसमें सही हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, इसका सही उत्तर हो जाएगा, यानी कि ग्रेटर नोएडा में। आ, देखेंगे भारत का प्रथम जो नाइट सफारी पार्क है वो ग्रेटर नोएडा में स्थित है। अगला हम देखेंगे, अगला जो प्रश्न है, अगला प्रश्न हम देखें तो ये राष्ट्रीय सतत कृषि मिशन के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। और इसमें जो पहला कथन दिया हुआ है इससे संबंधित, वो कह रहा है कि यह मिशन जलवायु परिवर्तन पर राष्ट्रीय कार्य योजना के तहत उल्लिखित आठ मिशनों में से एक है। और दूसरा ये कथन कह रहा है कि मृदा स्वास्थ्य प्रबंधन इस योजना का एक प्रमुख उपघटक है। इसमें हम देखेंगे कौन सा इसमें से कथन सही है और इसमें हम ऑप्शन देख लेंगे। तो ऑप्शन ए है केवल एक, बी है केवल दो, सी है एक और दो दोनों, और डी है ना तो एक और ना ही दो। और इसमें जो ऑप्शन सही हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी इसका सही उत्तर हो जाएगा, यानी एक और दो दोनों। देखेंगे ये जो मिशन है जलवायु परिवर्तन पर राष्ट्रीय कार्य योजना के तहत जो है जो भी आठ मिशन दिए गए हैं उनमें से एक है। और इसका जो है दूसरा इसमें जो कथन है तो ये जो है कि कृषि को और भी अधिक संधारणीय बनाने के लिए, उत्पादक बनाने के लिए तथा जलवायु अनुकूल बनाने के लिए इसके उद्देश्य से जो है मृदा स्वास्थ्य प्रबंधन की इस योजना को एक महत्वपूर्ण उपघटक के रूप में देखा जाता है। तो ये दोनों जो कथन हो जाएगा वो इसके राष्ट्रीय सतत कृषि मिशन के संदर्भ में सही हो जाएगा और ऑप्शन नंबर सी इसका सही उत्तर हो जाएगा। अगला हम देखेंगे, अगला हम देखेंगे अवेयर को। तो ये जो है नामक ऑनलाइन टूल किससे संबंधित है? अवेयर नामक ऑनलाइन ये जो टूल है वो किससे संबंधित है? यहाँ हम विकल्पों को देखें तो विकल्प इसमें ए है आतंकवाद रोधी गतिविधियों से निपटने में सामुदायिक भागीदारी सुनिश्चित करने से, बी है गैर संचारी रोगों के बारे में जागरूकता बढ़ाने से, सी है सरकारी कार्यालयों में भ्रष्टाचार की जांच हेतु प्रारंभ भ्रष्टाचार प्रारंभ भ्रष्टाचार विरोधी अभियान से, और डी है बढ़ती प्रतिजैविक प्रतिरोधकता को नियंत्रित करने हेतु विश्व स्वास्थ्य संगठन द्वारा विकसित एक उपकरण से। तो अवेयर को देख लेंगे, अवेयर के संदर्भ में इसमें से कौन सा ऑप्शन सही है? तो ऑप्शन नंबर डी इसका सही उत्तर हो जाएगा, यानी कि बढ़ती प्रतिजैविक प्रतिरोधकता को नियंत्रित करने के लिए विश्व स्वास्थ्य संगठन द्वारा विकसित एक उपकरण से। तो ऑप्शन डी इसका सही उत्तर हो जाएगा। देखेंगे इसको तो ये जो है कि विश्व स्वास्थ्य संगठन यानी वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन WHO जो है उसके द्वारा अवेयर नामक एक ऑनलाइन टूल विकसित किया गया है। और इसका उद्देश्य देखें तो इसका उद्देश्य जो है सुरक्षित और अधिक प्रभावी ढंग से जो एंटीबायोटिक्स हैं, एंटीबायोटिक दवाओं का उपयोग करने के लिए नीतियों का निर्माण करना तथा इनसे संबंधित जो भी स्वास्थ्य कार्यकर्ता हैं उनका मार्गदर्शन करना जो है इसका उद्देश्य है। और अवेयर जो है ये जो भी इसके संबंध में नीति निर्माता हैं, चिकित्सकों तथा जो भी स्वास्थ्यकर्मी हैं उनके लिए जो है कि सही समय पर सही एंटीबायोटिक का चयन करना करने के संबंध में जो है कि ये सहायता करता है। तो इस प्रकार ऑप्शन डी इसका सही उत्तर हो जाएगा।
नेक्स्ट हम देखेंगे अगला जो प्रश्न है, अगला प्रश्न जो है कि बिम्स्टेक के संदर्भ में है और इसके संबंध में जो है कि निम्नलिखित कथनों पर विचार करें बिम्स्टेक के संबंध में। और इसमें पहला जो कथन कह रहा है कि बिम्स्टेक का जो गठन हुआ था वो जून उन्नीस सौ संतानवे में बैंकॉक में किया गया था। और दूसरा कह रहा है इससे संबंधित कथनों में कि फरवरी 2004 में भूटान और नेपाल भी इस समूह में शामिल हो गए हैं। और इसके सम, सम, संबंध में जो है कि सही कथन पूछ रहा है। आ, विकल्प इसमें हम देख लेंगे। विकल्प ए है केवल एक, दूसरा है बी है केवल दो, सी है एक और दो दोनों, और डी है ना तो एक और ना ही दो। और इसमें जो ऑप्शन सही हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी इसका सही उत्तर हो जाएगा, यानी एक और दो दोनों कथन जो है कि बिम्स्टेक के संदर्भ में सही है। देखेंगे बिम्स्टेक को तो ये जो है कि एक उपक्षेत्रीय आर्थिक सहयोग समूह के रूप में इसका गठन किया गया था और इसका गठन जो हुआ था वो जून उन्नीस सौ संतानवे में बैंकॉक में किया गया था। तो जो हम पहला कथन देख लेंगे वो बिल्कुल सही हो जाएगा। आ, दूसरा कथन इसमें कह रहा है कि फरवरी 2004 में भूटान और नेपाल भी इस समूह में शामिल हो गए थे। तो देखिए प्रारंभ में इस संगठन में जो है बांग्लादेश, भारत, प्रारंभिक प्रारंभ में जो है इस संगठन में जो देश थे उनको देख लेते हैं। इनमें जो है कि बांग्लादेश, भारत, श्रीलंका और थाईलैंड इसमें शामिल थे। श्रीलंका, थाईलैंड इसमें शामिल थे। और फरवरी 2004 में जो है भूटान और नेपाल भी इस समूह में शामिल हो गए थे। तो ये दोनों कथन बिम्स्टेक के संदर्भ में बिल्कुल सही है। अगला हम प्रश्न देखेंगे। अगला प्रश्न है कि गंगा डॉल्फिन के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। और गंगा डॉल्फिन के संदर्भ में हम इन कथनों को देख लेते हैं। जो इसमें पहला कथन कह रहा है कि इसका वैज्ञानिक नाम जो है वो जो है कि प्लेटनिस्टा गैंगे गैंगेटिका है। और दूसरा है कि गंगा डॉल्फिन मीठे पानी में नहीं रह सकती और ये दृष्टिहीन होती है। तो इसके संबंध में कौन सा कथन सही है? विकल्पों को हम देखें तो ए है केवल एक, बी है केवल दो, सी है एक और दो दोनों, और डी है ना तो एक और ना ही दो। और इसके संदर्भ में हम देखें तो इसमें जो कथन सही हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए इसका सही उत्तर हो जाएगा, यानी कि इसमें जो पहला कथन है वो गंगा डॉल्फिन के संदर्भ में बिल्कुल सही है। इसका वैज्ञानिक नाम देखें तो इसका जो वैज्ञानिक नाम है वो प्लेटनिस्टा गैंगेटिका है, पहला कथन सही है। और गंगा डॉल्फिन की जो खोज की गई थी आधिकारिक तौर पे वो जो है 1801 में इसकी खोज की गई थी। आ, दूसरा इसका जो कथन कह रहा है कि ये मीठे पानी में नहीं रह सकती और ये दृष्टिहीन होती है। तो देखेंगे गंगा जो डॉल्फिन होती है दृष्टिहीन तो होती है, लेकिन ये जो है केवल मीठे पानी में ही रह सकती है। तो इस प्रकार ये दूसरा कथन जो हो जाएगा गलत हो जाएगा और यहाँ सही पूछ रहा है तो ऑप्शन ए इसका सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट हम देखेंगे।
नेक्स्ट है इसमें क्वेश्चन जो है, अगला इसमें हम प्रश्न देखेंगे। अगला प्रश्न है संपीड़ित बायोगैस यानी सीबीजी, जिसको कंप्रेस्ड बायोगैस भी कहते हैं, उसके संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। इसके संबंध में जो पहला कथन कह रहा है कि सीबीजी में 90% से अधिक मीथेन गैस होती है। दूसरा कथन कह रहा है कि उष्मीय मान एवं अन्य गुणधर्मों के संदर्भ में सीबीजी संपीड़ित प्राकृतिक गैस यानी जो सीएनजी है उसी के समान है, इसलिए इसका उपयोग एक हरित नवीकरणीय स्वचालित ईंधन के रूप में किया जा सकता है। और तीसरा इसके संदर्भ में कथन जो कह रहा है कि जो गोबरधन योजना है उसके अंतर्गत पशुओं के गोबर और खेतों के ठोस अपशिष्ट पदार्थों को कंपोस्ट बायोगैस बायो सीएनजी में परिवर्तित किया जाता है। इसमें से ये सही कथन पूछ रहा है और ऑप्शन देख लेंगे, ए है केवल एक और दो, बी है केवल दो, सी है केवल तीन और डी है एक दो और तीन। और इसमें जो ऑप्शन सही हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी इसका सही उत्तर हो जाएगा, यानी कंप्रेस्ड बायोगैस के संदर्भ में, सीबीजी के संदर्भ में ये तीनों ही कथन बिल्कुल सही हैं। देखेंगे भारत सरकार ने जो है जैव ईंधन पर राष्ट्रीय नीति दो हज़ार अठारह जारी की थी, जो कि सीबीजी सहित अन्य उन्नत जैव ईंधनों को जो है कि प्रोत्साहन पर इनको जो है कि जोर देती है। और बायोगैस को देखेंगे तो इसमें जो है कि हाइड्रोजन सल्फाइड, कार्बन डाइऑक्साइड और जलवाष्प को हटाने के लिए शुद्ध किया जाता है और सीबीजी में परिवर्तित इसको किया जाता है। अगर इसमें हम देखें तो इसमें जो है कि 90% से अधिक जो है मीथेन गैस होती है, तो पहला कथन ये सही हो जाएगा। दूसरा जो कथन कह रहा है ये भी सही है। आगे हम इसमें हम देख लेंगे गोवर्धन योजना को, तो भारत सरकार द्वारा जो है पशुओं के गोबर और खेतों के ठोस अपशिष्टों को बायो सीएनजी अर्थात सीबीजी और खाद में परिवर्तित करने के लिए गोवर्धन योजना की शुरुआत की गई है। फुल फॉर्म इसका देख लेंगे तो इसका फुल फॉर्म हो जाएगा galvanising organic bio agro resources. तो धन, तो इस प्रकार ये इसका फुल फॉर्म हो जाएगा जो गोवर्धन योजना है। तो ये तीनों जो है कि सीबीजी के संदर्भ में सही कथन है। नेक्स्ट हम देख लेंगे अगला जो कथन है, अगला जो क्वेश्चन है, अगला क्वेश्चन हम देखें तो India cooling action plan ICAP के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। और इसमें जो पहला कथन कह रहा है कि ये कह रहा है कि आईसीएपी को पर्यावरण, वन और जलवायु परिवर्तन मंत्रालय द्वारा लॉन्च किया गया है। और दूसरा कह रहा है कि आईसीएपी क्योटो प्रोटोकॉल 1997 के लिए भारत की प्रतिबद्धता के अनुरूप है। और कौन सा कथन इसमें सही हो जाएगा?
इसको देखेंगे, विकल्प देखें तो ए है केवल एक, बी है केवल दो, सी है एक और दो दोनों, और डी है ना तो एक और ना ही दो। और इसमें जो ऑप्शन सही हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए इसका सही उत्तर हो जाएगा, यानी केवल एक इसमें जो कथन है, केवल पहला कथन जो है इसमें सही है। देखेंगे इंडिया कूलिंग एक्शन प्लान जो है कि केंद्रीय पर्यावरण वन और जलवायु परिवर्तन मंत्रालय के अधीन ओजोन सेल द्वारा लॉन्च किया गया है। तो इस प्रकार हम देख लेंगे, पहला कथन जो हो जाएगा वो सही हो जाएगा। दूसरा ये कह रहा है कि आईसीएपी क्योटो प्रोटोकॉल 1997 के लिए भारत की प्रतिबद्धता के अनुरूप है। तो यहाँ ध्यान देंगे ये क्योटो प्रोटोकॉल के लिए नहीं बल्कि मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल 1987 जो है उसके साथ साथ जो है कि 2015 के पेरिस समझौते में जलवायु परिवर्तन से निपटने के लिए भारत की प्रतिबद्धताओं के अनुरूप है। तो यहाँ क्योटो प्रोटोकॉल नहीं होगा, इसलिए ये कथन जो है कि गलत हो जाएगा और इसका जो ऑप्शन सही हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए इसका सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट हम देखेंगे अगला जो प्रश्न है, अगला प्रश्न देख लेंगे। अगला प्रश्न कह रहा है कि provisional state of global climate report 2022 के संदर्भ में कथनों पर विचार करें। और इसमें जो पहला कथन है कि यह रिपोर्ट जो प्रस्तुत की गई है ये अर्धवार्षिक आधार पर तैयार की जाती है, जो कि छठी आईपीसीसी आकलन रिपोर्ट द्वारा प्रदान किए गए हाल के मूल्यांकन चक्र का पूरक है। दूसरा ये कथन कह रहा है रिपोर्ट जो है प्रमुख जलवायु संकेतक और चरम घटनाओं एवं उनके प्रभाव पर रिपोर्टिंग का उपयोग करके जलवायु की वर्तमान स्थिति पर एक आधिकारिक सहयोग प्रदान करती है। और तीसरा इसके संबंध में कथन जो है, संबंधित कथन जो है कि वर्ष 2022 में वैश्विक औसत तापमान वर्ष 1850 से 1900 औसत के लगभग 1.15 डिग्री सेल्सियस अधिक होने का अनुमान है। और इसमें से कौन सा सही हो जाएगा? केवल एक और तीन, केवल दो और तीन, सी एक और दो और डी है एक, दो और तीन। तो provisional state of global climate report 2022 के संदर्भ में जो ऑप्शन इसमें से सही हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी इसका सही उत्तर हो जाएगा, यानी केवल इसमें से जो दूसरा और तीसरा कथन है वो इसके संबंध में सही है। इसमें हम देखेंगे कि विश्व मौसम विज्ञान संगठन जो है, जो डब्ल्यू एम ओ है, उसने जो है कि provisional state of the global climate report 2022 जारी की है। और इसको हम देखें तो यह रिपोर्ट जो है अर्धवार्षिक आधार पर यानी सिक्स मंथली नहीं तैयार की जाती है, ये जो है कि वार्षिक आधार पर तैयार की जाती है और इस कारण जो है कि इसका जो पहला कथन हो जाएगा वो गलत हो जाएगा।
और इसमें अन्य जो दो ऑप्शन देखेंगे, अन्य दोनों कथन इसके संबंध में ये सही हो जाएंगे। हम देख लेंगे कि ग्रीन हाउस गैसों की सांद्रता में वृद्धि का क्या कारण है। तो तीन मुख्यतः ग्रीन हाउस गैसें हैं, एक जैसे कि हम देख लेंगे CO2, carbon dioxide, उसी प्रकार मीथेन को हम देख लेंगे CH4 और नाइट्रस ऑक्साइड जो NO2 है। इसकी सांद्रता जो है ये इसकी सांद्रता में वृद्धि जो है ग्रीन हाउस गैसों में जो है इसकी वृद्धि जो है ग्रीन हाउस गैस, ये ग्रीन हाउस गैसें हैं। और इसी प्रकार हम देखें तापमान को तो 2022 में देखें तो वैश्विक औसत तापमान वर्ष 1850 से 1900 औसत के लगभग 1.15 डिग्री सेल्सियस से अधिक होने का अनुमान लगाया गया था। तो ये दोनों कथन इसके संबंध में सही हैं। नेक्स्ट हम देखेंगे अगला जो प्रश्न है कि ऊर्जा पिरामिड जो ऊष्मागतिकी के नियमों का पालन करता है वो किस प्रकार का होता है। और इसमें हम ऑप्शन देखेंगे सदैव उल्टा, बी है कभी उल्टा कभी सीधा, सी है सदैव सीधा और डी है इसमें से कोई नहीं। तो इसमें देखें तो ऑप्शन जो सही हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी इसका सही उत्तर हो जाएगा, यानी कि सदैव सीधा। देखेंगे ऊर्जा पिरामिड ऊष्मागतिकी के नियमों का पालन करता है और ये सदैव जो है सीधा होता है। किसी परितंत्र में विभिन्न जो पोषण स्तर होते हैं उनकी कार्यात्मक भूमिका की तुलना करने के लिए ऊर्जा पिरामिड जो है कि सबसे अच्छा मानक माना जाता है। अगला हम देख लें, अगला जो प्रश्न है, अगला प्रश्न जो है ये ब्लैक कार्बन के संदर्भ में है। तो देखेंगे इसको, ब्लैक कार्बन के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों में सही है। ऑप्शन देख लेंगे, ऑप्शन ए है इसे कार्बन डाइऑक्साइड के बाद जलवायु परिवर्तन के लिए दूसरे सबसे महत्वपूर्ण मानव जनित कारक के रूप में मान्यता दी गई है। बी है उत्सर्जन नियंत्रित होने पर भी वायुमंडल से ब्लैक कार्बन को आसानी से समाप्त नहीं किया जा सकता। और सी है ब्लैक कार्बन एक दीर्घकालिक प्रदूषक है जो कार्बन डाइऑक्साइड के बाद पृथ्वी के तापमान को बढ़ाने में दूसरा सबसे बड़ा योगदान करता है। और डी कह रहा है कि ब्लैक कार्बन एक प्रकार का जल में सूक्ष्म ठोस कणों या तरल बूंदों का निलंबन है। तो इसमें हम देख लेंगे कि कथनों में से कौन सा सही है ब्लैक कार्बन के संदर्भ में, और इसमें जो ऑप्शन सही हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए इसका सही उत्तर हो जाएगा, यानी कि इसे कार्बन डाइऑक्साइड के बाद जलवायु परिवर्तन के लिए दूसरे सबसे महत्वपूर्ण मानव जनित कारक के रूप में मान्यता दी गई है। तो आ, ब्लैक कार्बन को देखें तो ब्लैक कार्बन जो है कि एक प्रकार का एरोसोल है और जो एक एरोसोल होता है वो हवा में सूक्ष्म कणों या फिर तरल बूंदों का निलंबन है। तो इस प्रकार हम देख लेंगे जो इस संदर्भ में ये जो चौथा कथन लिखा हुआ है कि ब्लैक कार्बन एक प्रकार का जल में सूक्ष्म ठोस कणों या तरल बूंदों का निलंबन है। तो यहाँ जो है कि यहाँ ये कह रहा है कि एक प्रकार का जल में सूक्ष्म ठोस कणों या तरल बूंदों का निलंबन है, तो यहाँ ये जल में नहीं होगा बल्कि हवा में होगा। तो ये जो डी हो गया, ये जो है इस संदर्भ में ये गलत हो गया। बाकी हम देखें तो ब्लैक कार्बन को जो है कि कार्बन डाइऑक्साइड के बाद जलवायु परिवर्तन के लिए दूसरा सबसे महत्वपूर्ण मानव जनित कारक और वायु प्रदूषण के कारण होने वाले प्रतिकूल प्रभावों को समझाने के लिए जो है इसको सबसे बड़ी जो मान्यता दी गई थी वो जो है कि मार्कर के रूप में इसको मान्यता दी गई थी। तो इस प्रकार हम देख सकते हैं पहला कथन जो इसमें हो जाएगा वो सही हो जाएगा। बी कह रहा है कि उत्सर्जन नियंत्रित होने पर भी वायुमंडल से ब्लैक कार्बन को आसानी से समाप्त नहीं किया जा सकता है। तो देखेंगे अन्य जो ग्रीन हाउस गैसेज हैं उनके उत्सर्जन से ठीक उल्टा, उसके विपरीत जो ब्लैक कार्बन है वो जल्दी से धुल जाता है और अगर उत्सर्जन बंद हो जाए तो इसे वातावरण से आसानी से समाप्त किया जा सकता है। तो ये कह रहा है आसानी से समाप्त नहीं किया जा सकता, ये गलत कथन हो जाएगा। और सी है कि ब्लैक कार्बन एक दीर्घकालिक प्रदूषक है जो कार्बन डाइऑक्साइड के बाद पृथ्वी का तापमान बढ़ाने में दूसरा सबसे बड़ा योगदान करता है। तो अगर ब्लैक कार्बन को देखें तो ये दीर्घकालिक प्रदूषक ना होकर के एक अल्पकालिक, एक कम समय का प्रदूषक है जो कि कार्बन डाइऑक्साइड के बाद पृथ्वी के तापमान को बढ़ाने में दूसरा सबसे बड़ा योगदान करता है। तो इस प्रकार इसका जो ऑप्शन सही हो जाएगा ब्लैक कार्बन के संदर्भ में ऑप्शन ए इसका सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट हम देखेंगे अगला है कि निम्नलिखित कथनों पर विचार करें और इसमें जो पहला कथन है कि एशियाई हाथियों की भारतीय उप प्रजातियां एशिया में शेष हाथियों से अधिक संख्या के लिए जिम्मेदार हैं। और दूसरा जो कथन कह रहा है कि एशियाई हाथी को आईयूसीएन की रेड लिस्ट में सुभेद्य रूप में सूचीबद्ध किया जाता है। और इस इन कथनों के संबंध में कौन सा कथन सही है देख लेंगे विकल्प। तो ए है केवल एक, बी है केवल दो, सी है एक और दो दोनों, और डी है ना तो एक और ना ही दो। और इसमें जो ऑप्शन सही हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए इसका सही उत्तर हो जाएगा, यानी कि इस संदर्भ में केवल जो पहला कथन है वो सही है। कह रहा है कि एशियाई हाथी को देख लेंगे तो एशियाई हाथी महाद्वीप के सबसे बड़े स्थलीय स्तनधारी हैं और एशियाई हाथी के तीन उपप्रजातियां हैं जो भारतीय, सुमात्राई और श्रीलंकाई, ये तीन प्रकार की जो है कि एशियाई हाथी की उपप्रजातियां पाई जाती हैं। अगर हम इनको देखें तो भारतीय हाथी की संख्या जो है इनमें सबसे अधिक है और महाद्वीप पर शेष हाथियों की कुल संख्या की अधिकता के लिए ये जिम्मेदार हैं। तो पहला कथन इस प्रकार से ये सही हो जाएगा। और जो ये कह रहा है कि आईयूसीएन के रेड लिस्ट में सुभेद्य रूप में इनको सूचीबद्ध किया जा गया है, तो देख लेंगे ये आईयूसीएन की रेड लिस्ट में जो है कि संकटग्रस्त की सूची में है, संकट ग्रस्त की ये सूची में है।
और वन्यजीव संरक्षण अधिनियम 1972 की अनुसूची एक में इनको सम्मिलित किया गया है। अब इसी प्रकार से हम देख सकते हैं अफ्रीकी हाथियों को। तो अफ्रीकी हाथियों को जो है आईयूसीएन की रेड लिस्ट में सुभेद्य के रूप में शामिल किया गया है, न कि एशियाई हाथियों को। तो ये अफ्रीकी हाथियों को सुभेद्य आईयूसीएन की रेड लिस्ट में सुभेद्य के रूप में इनको सूचीबद्ध किया गया है। और जिस प्रकार एशियाई हाथियों की प्रजातियां हैं जैसे कि सुमात्रियाई, श्रीलंकाई, भारतीय, उसी प्रकार जो है कि अफ्रीकी हाथियों की भी दो उप प्रजातियां हैं, पहला सवाना हाथी और दूसरा वन हाथी। नेक्स्ट हम देख लेंगे अगला जो प्रश्न है कि अल्फा विविधता क्या होती है। और इसमें हम ऑप्शन देखें तो पहला है पर्यावरणीय प्रवणता के साथ परिवर्तन के मध्य प्रजातियों की विविधता की तुलना, बी है किसी एक निश्चित क्षेत्र के समुदाय या पारितंत्र की जैव विविधता, सी है एक भौगोलिक क्षेत्र या आवासों में प्रजातियों की प्रचुरता, और डी है उच्च अक्षांश से निम्न अक्षांश की ओर तथा पर्वतीय क्षेत्रों में ऊपर से नीचे की ओर जाने पर प्रजातियों की संख्या में अंतर। तो ये अल्फा विविधता पूछ रहा है कि अल्फा विविधता क्या है, और इसमें जो ऑप्शन सही हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी इसका सही उत्तर हो जाएगा, यानी किसी एक निश्चित क्षेत्र के समुदाय या पारितंत्र की जैव विविधता। देखेंगे अल्फा विविधता जो है किसी एक निश्चित क्षेत्र में समुदाय या फिर परितंत्र की जैव विविधता को जो है कि अल्फा विविधता कहते हैं। और ये जो है कि किसी भी समुदाय या फिर परितंत्र में प्रजातियों की कितनी संख्या है ये उनको बताती है। नेक्स्ट हम देख लेंगे अगला जो प्रश्न है, विश्व शौचालय दिवस प्रतिवर्ष किस दिन मनाया जाता है? और ऑप्शन देखेंगे, ऑप्शन ए है ग्यारह नवंबर, बी है उन्नीस नवंबर, सी है इक्कीस नवंबर और डी है सत्ताईस नवंबर। और इसमें जो ऑप्शन सही हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी इसका सही उत्तर हो जाएगा, यानी कि उन्नीस नवंबर। प्रतिवर्ष उन्नीस नवंबर को जो है विश्व शौचालय दिवस मनाया जाता है। और मैला ढोने की, जैसे हम देख सकते हैं जो मैला ढोने की प्रथा है उसके उन्मूलन और जो भी लोग इस कार्य में लगे हुए हैं उन वे, उन लोगों को एक तरीके से गरिमापूर्ण जीवन सुनिश्चित करने के लिए राष्ट्रीय गरिमा अभियान भी शुरू किया गया था। और ये कब शुरू किया गया था? ये 2001 में शुरू किया गया था। नेक्स्ट हम देख लेंगे अगला जो प्रश्न है कि निम्नलिखित में से किन पारितंत्रों में बायोमास का पिरामिड उल्टा हो सकता है? और इसमें हम देख लें ऑप्शन, तो पहला है घास का मैदान, दूसरा है तालाब का पारितंत्र, वन पारितंत्र और डी है मरुस्थलीय परितंत्र। तो इसमें से कौन सा सही है? विकल्प देखेंगे, ए है केवल एक, बी है एक और तीन, सी है केवल दो और चार और डी है उपरोक्त में से कोई नहीं। तो ये कह रहा है कि किन पारितंत्रों में बायोमास का पिरामिड उल्टा हो सकता है, और ऑप्शन इसमें जो सही हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी इसका सही उत्तर हो जाएगा। देख लेंगे यहाँ ऑप्शन सी यानी दूसरा और चौथा इसका सही उत्तर हो जाएगा। तालाब और मरुस्थल के बायोमास पिरामिड जो होते हैं वो उल्टे होते हैं एवं घास के मैदान और वन पारितंत्र के बायोमास पिरामिड जो होते हैं वो सीधे होते हैं। तो ऑप्शन सी इसका सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट हम देखेंगे अगला जो प्रश्न है, तो अगला प्रश्न कह रहा है कि U N F triple C U N F triple C COP twenty six के दौरान आ, लिए गए संकल्प के तहत मीथेन के संबंध में निम्नलिखित कथनों में से कौन सा सत्य है? तो इसमें जो पहला कथन इस संदर्भ में कह रहा है कि मीथेन के वैश्विक उत्सर्जन को वर्ष 2030 तक वर्ष 2020 के स्तर से 15 प्रतिशत तक कम करना है। और बी इसमें कह रहा है कि मीथेन के वैश्विक उत्सर्जन को वर्ष वर्ष 2030 तक वर्ष 2020 के स्तर से 20 प्रतिशत तक कम करना है। सी है कि इसके वैश्विक उत्सर्जन को 2030 तक 2020 के स्तर से 25 प्रतिशत कम करना है। और डी है कि मीथेन के वैश्विक उत्सर्जन को 2030 तक वर्ष 2020 के स्तर से 30 प्रतिशत तक जो है इसको कम पर लाना है। तो ऑप्शन इसमें जो सही हो जाएगा डी इसका सही उत्तर हो जाएगा। इसका डी जो हो जाएगा वो सही उत्तर हो जाएगा। देखेंगे U N F triple C COP twenty six के दौरान लिए गए संकल्प के तहत जो है मीथेन के वैश्विक उत्सर्जन को दो हज़ार तीस तक 2020 के स्तर से 20 की तुलना में 30 प्रतिशत तक कम करने का इसमें लक्ष्य रखा गया है। और यूरोपीय यूनियन और अमेरिका के अलावा जो है कुल 103 से अधिक देशों द्वारा जो है कि इस पर हस्ताक्षर किए गए हैं। तो ऑप्शन डी इसका सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट हम देखेंगे कि भारत सरकार द्वारा वायु परिवहन का राष्ट्रीयकरण किस वर्ष किया गया था। देख लेंगे वायु परिवहन का राष्ट्रीयकरण किस वर्ष किया गया था। और ऑप्शन देखें तो ऑप्शन ए है वर्ष 1948, वर्ष 1950, वर्ष उन्नीस सौ तिरपन और डी है वर्ष उन्नीस सौ सत्तावन। और इसमें जो ऑप्शन सही हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी इसका सही उत्तर हो जाएगा, यानी कि वर्ष उन्नीस सौ तिरपन इसका सही उत्तर हो जाएगा। इसको देख लें एक बार। तो भारत की स्वतंत्रता के बाद जो है 1948, 1948 में एयर इंडिया इंटरनेशनल लिमिटेड के नाम के तहत अंतर्राष्ट्रीय सेवाओं के संचालन के लिए एयर इंडिया और भारत सरकार के मध्य जो है कि समझौते पर हस्ताक्षर किए गए थे। और मार्च उन्नीस सौ तिरपन में भारतीय संसद ने जो है एयर निगम अधिनियम पारित कर दिया और वायु परिवहन का राष्ट्रीयकरण भी कर दिया। तो ऑप्शन सी इसका सही उत्तर हो जाएगा। अगला हम प्रश्न देखें अगला प्रश्न देखेंगे, conservation ensure tiger standards CATS के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों में से कौन सा सही नहीं है? इसमें जो है पहला कथन है कि ये वैश्विक स्तर पर स्वीकृत संरक्षण उपकरण है जिसे बाघों के अतिरिक्त अन्य प्रजातियों के लिए भी अंगीकृत किया जा रहा है। ये इसका पहला कथन हो गया। बी कह रहा है कि wild life trust of India Bharat में सीएटीएस मूल्यांकन हेतु राष्ट्रीय बाघ संरक्षण प्राधिकरण का कार्यान्वयन सहभागी है। सी है उत्तर प्रदेश में दुधवा टाइगर रिजर्व को सीएटीएस यानी कि कंजर्वेशन इंश्योर टाइगर स्टैंडर्ड्स का प्रत्यायन प्रदान किया गया है। और डी है प्रत्यायन के लिए जिन पशुओं की निगरानी की जाती है उसमें अभयारण्यों का महत्व और स्थिति, प्रबंधन, सामुदायिक भागीदारी, पर्यटन, संरक्षण, आवास प्रबंधन और बाघों की आबादी शामिल है। तो इसमें ये दिखाना है कि इसके संबंध में कौन सा सही नहीं है और इसमें जो ऑप्शन सही हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी इसका सही उत्तर हो जाएगा। यानी ये जो कह रहा है कि wild life trust of India Bharat में सीएटीएस मूल्यांकन हेतु राष्ट्रीय बाघ संरक्षण प्राधिकरण का कार्यान्वयन सहभागी है, ये जो ऑप्शन हो जाएगा ये सही नहीं है। देखेंगे तो इसमें जो है global tiger forum, global tiger forum यानी जीटीएफ, जो कि बाघ संरक्षण के क्षेत्र में कार्य करने वाला एक अंतर्राष्ट्रीय गैर सरकारी संगठन है। और इसी के साथ साथ जो वर्ल्ड वाइल्ड लाइफ फंड है डब्ल्यू डब्ल्यू एफ, तो जीटीएफ और world wide wild life fund जो है वो भारत में सीएटीएस मूल्यांकन हेतु राष्ट्रीय बाघ संरक्षण प्राधिकरण के दो कार्य कार्यान्वयन जो है इनके सहभागी हैं। तो इस प्रकार ये जो बी हो जाएगा इसका सही उत्तर हो जाएगा, यानी ये जो कथन है इसके संदर्भ में सही नहीं है। बाकी हम देखें तो पहला कथन है कि वैश्विक स्तर पर स्वीकृत संरक्षण उपकरण है ये और जिसे बाघों के अतिरिक्त अन्य प्रजातियों के लिए भी अंगीकृत किया जा रहा है। तो देखेंगे बाघ जो है इस पहल के लिए चयनित पहली प्रजाति हैं और इस पहल को जो है कि बाघों के अलावा संभवतः हम इसमें देखें जैसे तेंदुओं को भी इसमें शामिल किया गया है, शेरों को भी शामिल किया गया है और स्वच्छ जल के डॉल्फिनों को भी के लिए भी इसको अपनाया जा रहा है। तो ये पहला कथन सही है और इसमें सही नहीं है पूछा है। और बाकी के ऑप्शन को भी देखें यानी कि ऑप्शन सी और डी ये भी इसके संदर्भ में सही है। तो इस प्रकार ऑप्शन बी इसका सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट हम देखेंगे अगला जो प्रश्न है जिगजैग प्रौद्योगिकी, जिगजैग टेक्नोलॉजी के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। और इसके संदर्भ में जो पहला कथन कह रहा है कि इस प्रौद्योगिकी का उद्देश्य नदियों के निकट अवस्थित उद्योगों द्वारा उत्पन्न जल प्रदूषण से निपटना है। और जो दूसरा कथन है इसके संदर्भ में कि जिग जैग भट्टों में, यानी जो ईंटें बनाने वाली भट्टियां होती हैं उसमें गर्म हवा के एक जिगजैग पथ को यात्रा करने की अनुमति प्रदान करने के लिए ईंटों को व्यवस्थित इसमें किया जाता है। और जिगजैग प्रौद्योगिकी के संदर्भ में इसमें से कौन सा कथन सही है, ऑप्शन हम देख लेंगे इसमें। तो ऑप्शन <clears throat> ए है केवल एक, बी है केवल दो, सी है एक और दो दोनों, और डी है ना तो एक और ना ही दो। और इसमें जो ऑप्शन सही हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी इसका सही उत्तर हो जाएगा। यानी कि इसमें से जो है कि केवल जो दूसरा ऑप्शन है वही जो है कि जिगजैग प्रौद्योगिकी के संदर्भ में सही है। पहला कथन क्या कह रहा है कि इस प्रौद्योगिकी का उद्देश्य जो है वो नदियों के निकट अवस्थित उद्योगों द्वारा उत्पन्न जल प्रदूषण से निपटना है। तो इसमें हम देखेंगे कि ये जो है प्रौद्योगिकी वायु प्रदूषण से निपटने के निपटने और वायु की गुणवत्ता को बनाए रखने में उपयोगी है, न कि जल प्रदूषण से। तो पहला कथन इसीलिए गलत हो जाएगा। इसको हम दूसरे कथन से शुरू करके देखते हैं। ये जो ये जो टेक्नोलॉजी है ये जो है कि जिगजैग भट्टों में गर्म हवा को एक जिगजैग पथ में यात्रा करने की अनुमति प्रदान करती है और इसके लिए जो है कि इस तरीके से इसमें ईंटों को व्यवस्थित किया जाता है और इसीलिए ये जो है ये प्रौद्योगिकी वायु प्रदूषण से निपटने और वायु की गुणवत्ता को बनाए रखने में उपयोगी है, न कि जल प्रदूषण से निपटना इसका काम है। तो पहला कथन गलत, दूसरा सही, और ऑप्शन इसमें जो सही हो जाएगा ऑप्शन बी इसका सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प अंतर्राष्ट्रीय नाइट्रोजन पहल के प्रमुख उद्देश्य का सर्वोत्तम वर्णन करता है? और इसमें हम ऑप्शन देख लेंगे। पहला कि पेट्रोल और डीजल यात्री कारों से नाइट्रोजन ऑक्साइड के उत्सर्जन को कम करना, बी है महत्वपूर्ण स्मारकों की सुरक्षा के लिए अम्लीय वर्षा की घटनाओं को कम करना, सी है विनिर्माण और प्रसंस्करण उद्योगों में नाइट्रोजन के उपयोग को कम करना, और डी है संधारणीय खाद्य उत्पादन में नाइट्रोजन की लाभकारी भूमिका को इष्टतम करना। तो अंतर्राष्ट्रीय नाइट्रोजन पहल है, इसके जो उद्देश्य ये दिए हुए हैं इनमें इनका सर्वोत्तम वर्णन पूछ रहा है। इसमें सब इसमें जो है कि इस, इसका सबसे अच्छा जो उत्तर होगा वो कौन सा हो जाएगा? तो ऑप्शन इसमें जो सही हो जाएगा ऑप्शन डी इसका सही उत्तर हो जाएगा। तो इसमें हम देख लें अंतर अंतर्राष्ट्रीय नाइट्रोजन पहल को, यानी आईएनआई को, तो ये जो है कि एक अंतर्राष्ट्रीय कार्यक्रम है और इसे जो है कि पर्यावरण की समस्याओं पर वैज्ञानिक समिति के प्रायोजन के तहत इसको जो है कि 2003 में 2003 में इसका आरंभ किया गया था। और इसके प्रमुख उद्देश्यों को अगर हम देखें तो इसमें जो इसके जो प्रमुख उद्देश्य हैं उनमें जो है कि संधारणीय खाद्य उत्पादन में नाइट्रोजन की लाभकारी भूमिका का अनुकूलन करना। दूसरा हम इसके उद्देश्य के रूप में देख सकते हैं जैसे कि भोजन ऊर्जा उत्पादन के परिणाम स्वरूप जो है जो भी मानव स्वास्थ्य है एवं पर्यावरण पर पड़ने वाले नाइट्रोजन के नकारात्मक प्रभाव को कम करना भी इसका एक प्रमुख उद्देश्य है। तो इसमें हम देख सकते हैं प्रमुख उद्देश्यों का सर्वोत्तम जो वर्णन करता है ऑप्शन डी इसका सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट हम देखेंगे अगला जो प्रश्न है, प्रश्न है अगरवुड के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। और इसमें जो इसके संदर्भ में पहला कथन कह रहा है अगरवुड के कि यह एक सुगंधित गहरे रंग की रेजिन युक्त कास्ट है जिसका उपयोग हवन सामग्री और इत्र बनाने में किया जाता है। और दूसरा कह रहा है कि यह अंतर्राष्ट्रीय प्रकृति संरक्षण संघ यानी आईयूसीएन की लाल सूची में, आईयूसीएन की रेड लिस्ट में गंभीर रूप से संकटग्रस्त की सूची में, में शामिल है। और तीसरा कह रहा है कि ये इंडो मलय क्षेत्र के लिए स्थानिक है। तो इसके संदर्भ में हम देख लेंगे अगरवुड के संदर्भ में कौन सा कथन सही है। विकल्पों को हम इसमें देख लें तो विकल्प ए है केवल एक और दो, बी है केवल दो और तीन, सी है एक और तीन और डी है एक दो और तीन। तो इसमें अगर ऑप्शन देख लें तो इनमें इसमें जो है कि अगरवुड के संदर्भ में ये तीनों कथन बिल्कुल सही हैं और ऑप्शन डी इसका सही उत्तर हो जाएगा, यानी कि एक दो और तीन। अगरवुड को अगर देखें तो जो अगरवुड है, अगरवुड जो है ये जो है कि आ, एक प्रजाति होती है एक्विलेरिया, उसकी जो है एक प्रजाति है और ये जो है कि अत्यधिक मूल्यवान सुगंधित और हरे रंग की रेजिन युक्त जो हार्टवुड होता है, जो एक अंतःकाष्ठ होती है, उस प्रकार की है। और इसका जो निर्माण होता है ये आमतौर पे जो है कि एक्विलेरिया वृक्षों पर जो है घाव और जो फंगल इन्फेक्शन होते हैं उनके कारण इसका जो है कि निर्माण होता है। बाकी हम देखें तो <clears throat> इसका जो कह रहा है कि ये जो है कि अंतर्राष्ट्रीय प्रकृति संरक्षण संघ जो आईयूसीएन है उसकी रेड लिस्ट में गंभीर रूप से संकटग्रस्त प्रजाति में सूचीबद्ध है, तो कथन दो बिल्कुल सही है। और इसका क्षेत्र देख लेंगे तो एक्विलेरिया जो है वो इंडो मलय क्षेत्र के लिए जो है कि वहाँ की स्थानिक प्रजाति है। और भारत में देखें तो ये उत्तर पूर्व भारत का जो है एक देशज पादप है और इसका जो अन्य वितरण देखें तो ये हिमालय की तलहटी से वहाँ जो है पापिया पापुआ न्यू गिनी तक जो है इसका विस्तार है। तो इस प्रकार ये तीनों कथन इसके संदर्भ में सही हो जाएंगे। नेक्स्ट हम देखेंगे अगला जो प्रश्न है कि निम्नलिखित में से किस अजैविक कारक में क्रमिक परिवर्तन से इकोक्लाइन का निर्माण होगा। इकोक्लाइन का निर्माण, और इसमें हम देख लेंगे ऑप्शन ए है तप तापमान, बी है लवणता, सी है तुंगता और डी है उपयुक्त सभी। और इसमें जो ऑप्शन सही हो जाएगा ऑप्शन डी इसका सही उत्तर हो जाएगा, यानी ये तीनों जो हैं जो है कि इकोक्लाइन के निर्माण में सहायक है, यानी तापमान, लवणता और तुंगता, और ऑप्शन नंबर डी इसका सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट हम देख लेंगे अगला जो प्रश्न है, विटली पुरस्कार जिसे ग्रीन ऑस्कर भी कहा जाता है, उसके संदर्भ में निम्नलिखित कथनों में से कौन सा सही है। इसमें हम कथन पहला देख लेते हैं। पहला कथन कह रहा है कि यह आईयूसीएन के सहयोग से यूएनईपी का एक प्रमुख पुरस्कार है। बी कह रहा है कि यह एशिया, अफ्रीका और लैटिन अमेरिका में जमीनी स्तर के वन्यजीव संरक्षणवादियों की पहचान और उनका समर्थन करता है। सी है किसी भी भारतीय को कभी भी विटली पुरस्कार से सम्मानित नहीं किया गया है। और डी कह रहा है इसमें से ये तीनों कथन जो हैं उपरोक्त सभी इसमें से सही हैं। और इसमें जो ऑप्शन सही हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी इसका सही उत्तर हो जाएगा विटली पुरस्कार के संदर्भ में। तो ये कह रहा है कि यह एशिया, अफ्रीका और लैटिन अमेरिका में जमीनी स्तर के वन्यजीव संरक्षणवादियों की पहचान और उनका समर्थन करता है। तो इसको हम देख लेंगे कि विटली पुरस्कार जो है एशिया, अफ्रीका, लैटिन अमेरिका और के जो है कि संरक्षण के लिए वित्तीय संसाधनों में कमी वाले किंतु प्राकृतिक संसाधनों से समृद्ध जो भी देश हैं उनमें जो है कि जमीनी स्तर से उनको, उनके नेताओं को जो है कि ये समर्थन प्रदान करता है। और इस पुरस्कार के विषय विजेताओं को देखें तो ये जो है कि पर्यावरण के लिए प्रयास करने वाले स्थानीय व्यक्ति होते हैं जो कि नवीनतम विज्ञान और जो भी आगे आने वाली परियोजनाएं हैं उसके साथ सक्रिय रूप से कार्य कर रहे होते हैं। तो इस प्रकार हम देख लेंगे दूसरा कथन इस इस संदर्भ में तो ये सही है। पहला कथन ये कह रहा है कि ये आईयूसीएन के सहयोग से यूएनईपी का प्रमुख पुरस्कार है। तो इस इसको अगर इस पुरस्कार को देखें तो यूएनईपी और आईयूसीएन से इसका कोई भी संबंध नहीं है, तो पहला तो ये गलत हो जाएगा। सी कह रहा है कि किसी भी भारतीय को कभी भी विटली पुरस्कार से सम्मानित नहीं किया गया है। तो अगर हम देखें तो वर्ष 2017 में भारत की पूर्णिमा बर्मन को 2017 में आ, 2017 में आ, भारत की पूर्णिमा बर्मन को असम के ग्रेटर एडजुटेंट नामक पक्षी और उनके पर्यावास के संरक्षण हेतु महिलाओं को प्रेरित करने के लिए ये पुरस्कार प्रदान किया गया था। तो ये भी जो कथन हो जाएगा वो गलत हो जाएगा, यानी इसमें एक और सी दोनों कथन गलत हैं। और इसमें कौन सा सही है विटली पुरस्कार के संदर्भ में, तो ऑप्शन बी इसका सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन हम देखते हैं। अगला जो प्रश्न है, अगला प्रश्न है कि कोयला गैसीकरण की प्रक्रिया के माध्यम से यूरिया उत्पादन के दौरान सिनगैस का उत्पादन होता है और इस संदर्भ में निम्नलिखित कथनों में से कौन से सिनगैस के घटक नहीं हैं। तो इसमें देखेंगे, ध्यान देंगे, सिनगैस के इसमें दिए गए ऑप्शन में से कौन से सिनगैस के घटक नहीं हैं उनको देखना है। तो इसमें हम ऑप्शन देख लेंगे। ऑप्शन है कार्बन मोनोऑक्साइड, बी है हाइड्रोजन, सी है कार्बन डाइऑक्साइड और डी है सल्फर डाइऑक्साइड। और इसमें जो ऑप्शन सही हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी इसका सही उत्तर हो जाएगा, यानी कि सल्फर डाइऑक्साइड। अगर हम देखें कोयला गैसीकरण सिनगैस को, तो इसका उत्पादन करने की जो प्रक्रिया है, जो कोयला है वो कोयला गैसीकरण जो है वो सिनगैस के उत्पादन की एक प्रक्रिया है। और इसमें अगर हम देखें तो सिंथेसिस गैस का ही एक संक्षिप्त नाम जो है वो सिनगैस है, जो कि कार्बन मोनोऑक्साइड, कार्बन डाइऑक्साइड और हाइड्रोजन का मिश्रण है और इसमें जो है कि सल्फर डाइऑक्साइड इसमें शामिल नहीं होता है। अगर हम देखें सिनगैस के उपयोगों में तो इसमें जो है कि भाप या फिर बिजली के निर्माण के लिए ईंधन के रूप में इसका प्रयोग किया जाता है। इसके उत्पादन को देख लें तो सिनगैस का जो उत्पादन होता है वो कार्बन युक्त ईंधन के गैसीकरण के द्वारा जो है कि इसका उत्पादन किया जाता है। और सिनगैस के उत्पादन के अगर हम उदाहरण देखें तो इसमें जो है कि कोयला उत्सर्जन का गैसीकरण, ऐसे ही हम देख सकते हैं अपशिष्ट उत्सर्जन से जो है कि ऊर्जा गैसीकरण, या फिर हम कोक का स्टीम जो है कि रिफॉर्मिंग आदि इसमें जो है कि इसके उदाहरणों में देख सकते हैं। तो इसी प्रकार हम देखेंगे जो कोयला गैसीकरण की जो प्रक्रिया है, जिसको सिनगैस जिसके माध्यम से जो है सिनगैस का उत्पादन होता है, इस संदर्भ में कौन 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 से इसमें घटक हैं, तो इसमें कार्बन मोनोऑक्साइड, हाइड्रोजन और कार्बन डाइऑक्साइड इसका सही उत्तर हो जाएगा, जबकि सल्फर डाइऑक्साइड जो है वो इसमें शामिल नहीं है। नेक्स्ट हम देखेंगे अगला जो प्रश्न है। अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित कथनों पर विचार करें और इसमें पहला कथन है कि भारतीय पशु कल्याण बोर्ड की स्थापना पर्यावरण संरक्षण अधिनियम 1986 के तहत की गई है। दूसरा कथन कह रहा है कि राष्ट्रीय बाघ संरक्षण प्राधिकरण एक सांविधिक निकाय है। और तीसरा है राष्ट्रीय गंगा नदी घाटी प्राधिकरण की अध्यक्षता प्रधानमंत्री द्वारा की जाती है। कौन सा कथन इसमें से सही है ये देखेंगे। तो इसमें विकल्प देख लेते हैं। विकल्प ए है केवल एक, बी है केवल दो और तीन, सी है केवल दो और डी है एक, दो और तीन। और इसमें जो ऑप्शन सही हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी इसका सही उत्तर हो जाएगा। देख लेंगे इसमें ऑप्शन जो सही है 89 में, सॉरी ऑप्शन नंबर डी नहीं, ऑप्शन नंबर बी इसका सही उत्तर हो जाएगा। आ, देखेंगे इसमें केवल जो दूसरा और तीसरा कथन है ये इसमें सही हो जाएगा। अगर इसमें हम जो है कि भारतीय पशु कल्याण बोर्ड की स्थापना अगर हम देखें तो ये जो है पशु पशु क्रूरता निवारण अधिनियम 1960 के तहत की गई है, न कि पर्यावरण संरक्षण अधिनियम 1986 के तहत। देखेंगे इसमें जो भारतीय पशु कल्याण बोर्ड है वो जो है कि पर्यावरण संरक्षण अधिनियम 1986 के तहत नहीं स्थापित है, बल्कि ये जो है पशु क्रूरता निवारण अधिनियम 1960 के तहत इसकी स्थापना की गई है। बाकी जो दोनों ऑप्शन है कि राष्ट्रीय बाघ संरक्षण प्राधिकरण एक सांविधिक निकाय है, ये सही है। और तीसरा जो इसमें कह रहा है कथन कि राष्ट्रीय गंगा नदी घाटी प्राधिकरण की अध्यक्षता प्रधानमंत्री द्वारा की जाती है, तो ये भी कथन सही है और ऑप्शन नंबर बी इसका सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट हम देखेंगे अगला जो प्रश्न है कि ग्लोबल एनवायरमेंटल फैसिलिटी यानी जीईएफ के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है। और इसमें कथन ए देख लेते हैं, ये है कि यह जैव विविधता पर कन्वेंशन एवं United Nations framework convention on climate change के वित्तीय तंत्र के रूप में कार्य करता है। बी है कि यह वैश्विक स्तर पर पर्यावरण संबंधी मुद्दों पर वैज्ञानिक शोध करता है। और सी है यह ओईसीडी के अंतर्गत एक एजेंसी है जो विशेष रूप से अविकसित देशों को उनके पर्यावरण की रक्षा करने के उद्देश्य हेतु प्रौद्योगिकी और धन के हस्तांतरण की विशिष्ट सुविधा उपलब्ध कराती है। और इसमें जो चौथा कथन कह रहा है कि ए और बी इसमें से ये दोनों ही सही हैं। तो अगर इसके संदर्भ में देखें ग्लोबल एनवायरमेंटल फैसिलिटी के संदर्भ में, तो इसमें जो ऑप्शन सही हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए इसका सही उत्तर हो जाएगा। देखेंगे कि जो जीईएफ है यानी ग्लोबल एनवायरमेंटल जो फैसिलिटी है, ये जो है कि एक स्वतंत्र रूप से संचालित वित्तीय संगठन है और यह जो है कि जैव विविधता, जलवायु परिवर्तन, अंतर्राष्ट्रीय जल भूमि निम्नीकरण, ओजोन परत आदि से संबंधित परियोजनाओं के लिए जो है ये अनुदान प्रदान करता है। तो इस प्रकार ये पहला कथन इसके संदर्भ में जो सही हो जाएगा, ये कह रहा है कि यह जैव विविधता पर कन्वेंशन और United Nation framework convention on climate change के वित्तीय तंत्र के रूप में कार्य करता है। तो ऑप्शन ए इसका सही उत्तर हो जाएगा। आज की क्लास में इतना ही, आगे के क्वेश्चन अगली क्लास में डिस्कस होंगे। Thank you.